चावला इस्टोक मार्केट में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करें विकास इकोटेश के बारे में अब तक का सबसे बड़ा दमाका 2022 और मई का टार्गेट सामने आया अब गलती मत का देना दोस्तो विस्पोटक ख़बर आई अभी अभी तो फ्रेंड से वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट अगर आपके पास में विकास इकोटेश का एक बी यूनिट ना ये वीडियो अपके लिए डारेट वीडियो को सुरू करेंगे दोस्तो देखो आज चार उपए 45 पेसिक आए गया था चार उपए 5 पेसिक पर कलो हुआ था महां आपको बता दू दोस्तो यहां पर देखो आज सेर है जो और बोर्ट जोन में चला गया था मतल इसका आरेसाई है जो हेंडेड हो गया था इसलिए सेर गिरा अब हैं 46 यानि नोर्मल से भी नीचे है दोस्तो क्यूंकि 60 परस देखो 60-80 परसेंट लोग ना जिसे सेर है जो गिरा था और ऐसी कोई नीज निये जिसके बल पर है सेर गिरा है देखो इसी गिरावट के चकर में 3 क्रोड शेर आये थे मार्केट में और बैया देखो एक वीक में 12-13 परसेंट का रिटन निकाल की देदिया ध्यां रखना इस बात का अब आपको क्या करना देखो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना देखो 90 क्रोड का इस पर देपता है लेकिन 134 क्रोड का इस पड़ा है प्लीज भी है 0504 अभी किया है परमोटर के पास में इस्सेधारी भी है मत्वल ये कंपनी वर्ल्ड की नमर वन फुटवेर कंपनियों में से एक आती है इसका में बिजनस है जो मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि विकास लाइपकेर की तरही भी अगर इसको होल्ड करते हो ना तो भाईया माला माल बन जाओगी अब इसका जो टारगेड निकल के आया नहीं दोस्तों देखो ये दोको विकास इकोटेज है माई का टारगेड इसका साथ रुपए 22 परेसे का माई का टारगेड निकल के आ रहे है दोस्तों अब आपको क्या करना है देखो दोस्तों अगर आपके पास में किसी भी लेवल पर ये श्टो करना तो एक बर आपको होल्ड करने की जरूरत है क्योंकि देखो इसमें RSI की कान से गिर आउट होई है वना तो यह सेर बहुत ज़दा गिर गया है ना उपर के लिवल से बहुत ज़दा करेस हो गया है इस टाइम पर तो अब आप उनको क्या है डनना नहीं है बिल्कुल भी और दूसरी बात यहां पर देख लो यह जहां पर है वहां पर भ रुपए का शेर है तो भाईया यह 40 रुपए का भी शेर होगा लेकिन थोड़ा से टाइम देना होगा मार्केट को आपको कमपनी में कोई फ्रोल बाजी नहीं है सब कुछ पोजिटिव है कमपनी देखो फर्नामेटली स्टोंग है बस आपको थोड़ा टाइटली होल्ड कर करने की जरूरत है और डना बिल्कुल भी नहीं है आई होप सारी बात समझ गयोंगे दोस्तों थैंक्यू प्रेंस